ये पढ़ाया ये गया कि ऑस्टेड साहब ने ये कहा था कि जहाँ पर करंट होती है उसके चारों ओर magnetic field होता है। यानी कि जब ऑस्टेड ने magnetic field का कॉन्सेप्ट बताया उस समय तक magnetic field का ज्ञान हमको हो चुका था, तभी तो बताया होगा ना, कंपास तभी तो बनी होगी, ठीक है। तो हमने पढ़ा कि जहाँ करंट होती है उसके चारों ओर magnetic field होता है। तो हमने ये किया, अच्छा इसके पहले हमको दो प्रकार के फील्ड मालूम थे पहले से। अगर दो मास पार्टिकल उधर रख दो, दो मास पार्टिकल हैं तो उनके बीच में फोर्स काम करता है बिना टच किए, G M one M two upon R square by given by Newton. किस वजह से? कि भाई charge particle टच भी नहीं कर रहे हैं, फोर्स भी लगा रहे हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि उनके चारों ओर एक फील्ड क्रिएट हुआ, उस फील्ड का नाम क्या दिया गया? Gravitation field. फिर इसके बाद एक और फील्ड हमको जानकारी थी कि अगर हम कोई charge particle रखते हैं तो उसके चारों ओर एक इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, और इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर कोई दूसरा charge particle, चाहे वो रेस्ट में रखो चाहे चलता हुआ ले जाओ, मतलब अगर उसके अंदर गया तो उस पर फोर्स लगेगा। तो इलेक्ट्रिक फील्ड का भी जानकारी थी, magnetic field की भी जानकारी हो गई थी, और ये भी मालूम हो गया था कि magnetic field किस वजह से क्रिएट होता है। तो पहले तो हमने पढ़ा था कि वो मैग्नीशिया नामक शहर में वो कौन सा मैग्नीशिया जगह थी, वहाँ पर वो क्या लोडोस्टोन कहते हैं उन्हें, क्या कहा जाता है, एक अरे एक प्रकार के वहाँ स्टोन पाए गए जिनमें एक प्रॉपर्टी थी, एक तो एक एक डायरेक्शन में खड़े होते थे, उनको जब फ्रीली सस्पेंड किया जाता था तो नॉर्थ साउथ में जाके वो स्टैंड होते थे हमेशा। और दूसरी चीज़, अगर कोई मैग्नेट उसके पास लाया जाए, वैसा ही कोई लाया जाए, तो या तो वो दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट करते थे या तो रिपेल करते थे। अगर कोई लोहे का टुकड़ा लेके आओ तब भी उसको अट्रैक्ट कर लेते थे। तो magnetic field का भी हमको ज्ञान हो गया था। किस वजह से? Because of the magnet. फिर हमने देखा कि कोई भी करंट अगर कहीं फ्लो हो रही है किसी सर्किट में तो उसके चारों ओर भी magnetic field होता है, सीन बाई फिर साइंटिस्ट ऑस्टेड ने देखा। ठीक है, अब जरा उसी magnetic field के बारे में बात करने जा रहे हैं। देखिए ऑस्टेड ने कहा, देखिए भैया ऐसा है कि अगर कोई सर्किट आप ले लीजिए, किसी सर्किट में करंट फ्लो हो रही हो तो उसके चारों ओर magnetic field क्रिएट हो जाता है। ठीक है, हमने क्या किया, इसके बगल से, यानी ये करंट फ्लो हो रही है। अब ये बताओ, इस करंट कैरिंग सर्किट में के चारों तरफ इलेक्ट्रिक फील्ड है कि नहीं है? इस करंट कैरिंग सर्किट जो है, जिस सर्किट में करंट फ्लो हो रही है, इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड है कि नहीं है? बड़ा कंफ्यूजन का कंसेप्ट है। इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड नहीं है। क्यों? क्योंकि इस पूरे सिस्टम में नेट चार्ज कितना है?
जीरो। तो हमने शायद समझाया था एक बार कि अगर आप इसको इनक्लोज करता हुआ एक गॉसियन सरफेस खींच दें तो नेट चार्ज, नेट करंट इसके अंदर, नेट चार्ज इसके अंदर जीरो है, इसलिए इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड तो नहीं है। हमने क्या किया, एक charge particle को इसके बगल से गुजारा, charge particle को गुजारा, तो हमने देखा charge particle law of inertia क्या कहती है कि कोई बॉडी अगर चल रही है तो सीधे ही चलेगी, अगर वो चलते चलते रुक जाती है, रुकी हुई बॉडी चल देती है, या चलने वाली बॉडी डायरेक्शन चेंज कर लेती है, तो तीन ही वजह से होता है, inertia of rest, inertia of motion, inertia of direction. जड़त्व का नियम होता है, गति का जड़त्व, विराम का जड़त्व, हमका एक आध Hindi बोल देते हैं, और एक दिशा का जड़त्व, ठीक है। तो यानी कि हमने देखा है charge particle सीधे न जाकर के मुड़ जाता है, तो मोड़ने के लिए, charge particle को मोड़ने के लिए दो लोग जिम्मेदार होते हैं, या तो इलेक्ट्रिक फील्ड या तो magnetic field. नहीं मालूम हमको, magnetic field नहीं मालूम, या तो इलेक्ट्रिक फील्ड या तो इलेक्ट्रिक फील्ड। ग्रेविटेशनल फील्ड यहाँ पर फिलहाल एप्लीकेबल नहीं होगा, ऐसा नहीं है। यहाँ पर भी charge particle है, इसका कुछ मास होगा, अभी चार्ज ही तो मूव कर रहे हैं ना, उसका कुछ मास होगा और इसका भी मास होगा, तो यहीं पे इसको ऐसे खींच लेना चाहिए था। लेकिन हम फिलहाल ग्रेविटेशनल फोर्स को चार्ज के ऊपर अप्लाई नहीं करते हैं, क्योंकि हमने पढ़ा है कि ग्रेविटेशनल फोर्स दो इलेक्ट्रॉनों के बीच में या दो प्रोटॉनों के बीच में या एक इलेक्ट्रॉन एक प्रोटॉन के बीच में इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की कंपैरिजन में बहुत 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 कम होता है, ठीक। इसके बाद हमने इस charge particle को यहाँ रेस्ट में रख दिया कहीं, तो देखा इस पर कोई भी मूवमेंट नहीं हो रहा था, यानी इस पर कोई भी फोर्स एक्ट नहीं कर रहा था। चार्ज मूव कर रहा था और एकदम से टर्न हो गया, तो चार्ज एक ही वजह से टर्न हो सकता है, इसके चारों ओर इलेक्ट्रिक फील्ड होगा। हमको नहीं मालूम था इलेक्ट्रिक फील्ड होता है कि नहीं होता है, मान लेते इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, ठीक है। वैसे तो नहीं होता है, हमको मालूम क्यों नहीं था, हम तो गॉस थ्योरम पढ़ चुके थे, लेकिन हमको ये मालूम नहीं था कि magnetic field है या magnetic field की वजह से मूव करता है। हमने चार्ज को रेस्ट में रख दिया यहाँ पर, और आप जानते हैं कि अगर चार्ज रखा भी हुआ है तो इलेक्ट्रिक फील्ड तो फोर्स लगाएगा लगाएगा, लेकिन फोर्स उस पर नहीं काम कर रहा है, यानी इलेक्ट्रिक फील्ड तो नहीं है। तब हमको मालूम हुआ कि because of magnetic field इस फो-, इस चार्ज पे फोर्स काम कर रहा है, चलते हुए चार्ज पे magnetic field फोर्स लगाता है, magnetic field नहीं फोर्स लगाता है। भाई magnetic field मतलब जैसे हम लोग एक फील्ड क्रिएट करते हैं, टीचर फील्ड। तो हम लोग पहले क्या होता था, पहले वाले जो टीचर थे वो बैठे हुए पे भी फोर्स लगाते थे। चार्ज मतलब तुम लोग, अब तुम लोग बैठे हो नहीं पढ़ रहे हो, बैठे हो नहीं पढ़ रहे हो, तो टीचर क्या करता था, डंडा लेके जाता, तेरी ऐसे ऐसे नहीं पड़ेगा, घर से भी नहीं आ रहे हो तो तरियाग लाता था, ठीक है। तो पहले फोर्स लगाता था, पहले लगाता था ना, ना सुना होगा, अगर नहीं मालूम हो तो सुना तो होगा ना, ठीक है, कि फलाना हमारे चाचा रहे हैं, कोई कहानी बताया होगा बाबा बाबा कभी कि बच्चा एक बार, अच्छा अपने को नहीं बताया होगा, बाबा जब कहानी बताए होंगे तो बताई खुद की कहानी होगी, एग्जाम्पल किसी और का दिया होगा कि हमारे बगल में एक रहते थे, फिर स्कूल नहीं जाते थे, फिर गुरुजी आए मारत मारत उनका स्कूल ले गए। तो यानी कि वो magnetic field जो गुरुजी का था वो बैठे हुए चार्ज पे भी फोर्स लगाता था। अभी क्या हुआ, गुरुजी तो फोर्स लगाना चाहते हैं, लेकिन गुरुजी के ऊपर दूसरा फील्ड बैठा हुआ है, सोशल मीडिया, ये मीडिया, कोर्ट का, ना टीचर को तुमने स्टूडेंट को डांट दिया, ये लो तुम्हें जेल, तुमने डांट दिया। अरे पहले स्कूल जाते थे तो झाड़ू हम लोग लगानी पड़ती थी क्योंकि उसको विद्या मंदिर है, हम एक सोशल वर्क होता था। अभी किसी झाड़ू लगा लो तो टीचर ने स्टूडेंट से काम ले लिया, काम ले लिया, अरे केवल पढ़ाओ, तो वो भी कहला पढ़ो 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 नहीं घुसो, क्या करें भाई। तो अभी फिलहाल टीचर इस वाले magnetic field को फॉलो करता है। अगर आप मूवमेंट कर रहे हो, आप पढ़ाई कर रहे हो, तो आप पे फोर्स लगेगा, तब फोर्स लगेगा, लगेगा वो उसमें थोड़ा सा, ठीक है, मतलब आपसे पूछा जाएगा कि why you have not done work, लेकिन आप बिल्कुल रेस्ट में बैठे हो, खड़े हो जाओ, क्वेश्चन लगाया था, बैठ जाओ, खड़े हो जाओ, क्वेश्चन लगाया था, बैठ जाओ, खड़े ही मत हो, क्या करें खड़े करके इनको, रोज खड़े हो जाओ, खड़े हो गए, क्वेश्चन लगाया था, नहीं लगाया था, तो क्या मतलब है। एक दिन पूछेगा, दो दिन पूछेगा, इसके बाद वो क्या करेगा, उसको इग्नोर कर देगा। तो वो इसी magnetic field तरह काम करता है, if it is rest then force will not act, ठीक है। तो ये तो हम समझ गए कि magnetic field में अगर कोई चार्ज मूव करता है तो उस पर फोर्स लगता है, मूव करते हुए उस पर चार्ज लगता है, अगर रेस्ट में है तो उस पर कोई फोर्स एक्ट नहीं करेगा। तो उसी फोर्स के बारे में बात करने, करने जा रहे हैं, ठीक है। ये हमने एक्सपेरिमेंट करके देखा, ठीक है। हाँ, ये magnetic field होता है, इसको इस तरह चेक नहीं किया गया था कि चार्ज मूव कराया था तो magnetic field होता है। वो तो ऑस्टेड साहब ने एक मैग्नेटिक कंपास रखी थी और कंपास की वजह से वहाँ पर आज सपने में कोई कंपास बनाना हमको सिखा रहा था, लेकिन <laughs> वो हम ना ऐसे बता रहा था कि ऐसे ऐसे कंपास बनती है, ऐसे इसको हम ऐसे कर दो, लेकिन हम ऐसे बनाते लग रही कंपास है, ये नहीं लग रही ना, इसलिए हम सस्ती वाली कंपास बनाएंगे, ये अपनी बढ़िया वाली, ये जो पाँच रुपए की डिब्बिया मिलती है कंपास की, वही ज़्यादा भी ठीक है। देखिए, तो force on a moving charge in a uniform magnetic field, किसी magnetic field में अगर किसी चार्ज को मूव कराते हैं, मूव कराते हैं तो उस पर एक फोर्स काम करता है। ये किसने ऑब्जर्व किया था? लॉरेंस साहब ने। लॉरेंस साहब ने इलेक्ट्रिक फील्ड में भी फोर्स निकाला, magnetic field में भी फोर्स निकाला, और दोनों फील्ड क्रिएट करके भी फोर्स निकाला। तो फिलहाल हम बात कर रहे, करने जा रहे हैं magnetic field की। तो ये देखा गया कि अगर किसी magnetic field में suppose a charge particle Q is there और magnetic field B is there और the velocity of magnetic field is V, यानी कि जो magnetic field v velocity से मूव करता है। डायरेक्शन देखिए, ये देखा गया कि ये जो magnetic field है वो मान लिया एक्स डायरेक्शन में है, लिया उन्होंने, और, अ, ये वाई डायरेक्शन है, ये जेड डायरेक्शन है। तो इसमें charge particle को एंट्री कराया वाई डायरेक्शन में, तो देखा उस पर फोर्स एक्ट करता है जिसकी डायरेक्शन ये देखा, क्यों नहीं आप कह सकते, आप क्यों कहेंगे तो आपको एक्सपेरिमेंट करके देखना पड़ेगा। तो उन्होंने देखा कि चूंकि जेड डायरेक्शन ऐसी होती है, ये ये जेड डायरेक्शन है, ठीक है। तो अगर कोई भी charge particle मैग्नेटिक, ये charge particle है मान लिया, magnetic field की डायरेक्शन के परपेंडिकुलरली चलता है तो उस पर एक फोर्स एक्ट करता है जिसकी डायरेक्शन we और बी दोनों के perpendicular होती है, होती है। यानी अगर ये एक्स डायरेक्शन में है, वो जाएगा वाई डायरेक्शन में, तो फोर्स किधर लगेगा, जेड डायरेक्शन में, ठीक है। वो फोर्स कितना होगा, तो वो फोर्स की वैल्यू उन्होंने बताई F is equal to Q V cross B, ये फोर्स का फॉर्मूला होता है, ठीक है। तो लिख लीजिएगा कि when a charge particle Q enters in a magnetic field B, when a charge particle Q enters in a magnetic field B, then it experiences a force, then it experiences a force given by F is equal to QV cross B। अगर कोई Q आवेश magnetic field B में V velocity से प्रवेश करता है तो उस पर एक बल कार्य करता है जिसकी value F is equal to Q V cross B होता है। अब चूंकि आपको अगर 11th class का कंसेप्ट याद हो तो अगर दो क्रॉस प्रोडक्ट अगर ए क्रॉस बी होता है तो इसका जो रिजल्टेंट वेक्टर बनता है, इसकी नेट डायरेक्शन क्या बताई गई थी, ए और बी के दोनों के perpendicular. तो जब मैं we cross B ले रहा हूं तो इसका मतलब फोर्स की डायरेक्शन किधर है, वी और बी दोनों के। तो लिख लीजिएगा the direction of force, the direction of force is perpendicular to V and B both. Direction of force is perpendicular to V and B both. इस बल की दिशा V और B दोनों के लंबवत होती है, ठीक है। अब जरा ये समझें, समझिएगा ध्यान से। मान लें ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ये जेड एक्सिस है, या ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ये नहीं वही मानो जो ये एक्स एक्सिस है, यही मानो पहले वाली, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, ये जेड एक्सिस है। ये भी तो हो सकता है कि magnetic field की डायरेक्शन में ना होकर के या उसके perpendicular ना होकर के charge particle किसी और डायरेक्शन में एंट्री मारे, ठीक है। तो अगर मान लिया charge particle इधर magnetic field है, ठीक है, और charge particle इधर मूव करता है, मतलब वो magnetic field की डायरेक्शन से थीटा एंगल बनाते हुए वो मूव करता है, ठीक है। तो उस पर जो फोर्स काम करता है, तो लिख लीजिए एक नोट करके, या नोट ना लिखिए, ऐसे लिखिए, if charge particle makes angle theta with the direction of magnetic field, या if the charge particle inters in the magnetic field making angle theta with magnetic field, यदि आवेशित कण चुंबकीय क्षेत्र की दिशा से थीटा कोण बनाते हुए प्रवेश करता है, then force acting on it is given by F is equal to Q V B sin theta. हमने यहाँ वेक्टर हटा दिया है, देखिए यहाँ कहीं भी कोई वेक्टर नहीं, इसलिए यहाँ वेक्टर मत लिखिएगा। F is equal to Q V B sin theta. Actually है क्या, V के दो कंपोनेंट होंगे, एक कंपोनेंट होता है V cos theta, जो थीटा से लगा हुआ कंपोनेंट होता है, और उसके नॉर्मल कंपोनेंट क्या होता है, V sin theta. देखिए एक्चुअली कोई भी फील्ड, कोई भी फील्ड, चाहे वो ग्रेविटेशनल फील्ड हो, चाहे इलेक्ट्रिक फील्ड हो, चाहे magnetic field हो, फोर्स लगाने का मकसद क्या होता है, जो हम कहें वही करो। चाहे टीचर फील्ड हो, मास्टर का फोर्स लगाता है, जो हम कहें वो करो, सवाल लगा के लाओ, लाओ, कॉपी बनाओ मतलब बनाओ, तो फोर्स आपके ऊपर नहीं लगेगा। हमारे घर आओ तो आओ, <laughs> नहीं एक और फील्ड उसमें जुड़ जाता है, ठीक है, तो आप पे फोर्स नहीं लगेगा। तो जब magnetic field, इसका जो एक कंपोनेंट किस डायरेक्शन में है, v cos theta, यानी इस डायरेक्शन में कोई फोर्स एक्ट नहीं करेगा, ठीक है। तो ये आपका फार्मूला हो गया। देखिए हमको बात करनी, अभी हमने कहा कि भाई कोई भी magnetic field में अगर charge particle एंट्री करता है तो उस पर फोर्स लगता है, ठीक है। तो बोले ठीक है, magnetic field में अगर मोशन करेगा, फोर्स लगेगा, तो कैसे मोशन करेगा? तो हम अलग अलग केस लेके चलते हैं। फर्स्ट केस हम लेके चलते हैं कि अगर वो magnetic field की डायरेक्शन से परपेंडिकुलरली एंट्री करता है तब क्या होगा, यानी if V is perpendicular to B, चलेगा, ये एक लॉजिक चलेगा ना, V is perpendicular to B। तो देखिए ये है magnetic field, ये magnetic field ज़्यादा ठीक रहता है, एक तो हमको बनाना नहीं पड़ता है, ये magnetic field है, ये क्या है, magnetic field है। क्या बता सकते हैं ये magnetic field की डायरेक्शन क्या है? Perpendicular to the plane of paper, directed inward, अंदर की डायरेक्शन magnetic field है। अंदर डायरेक्शन मतलब जो नॉर्थ पोल है वो अंदर जा रहा है, ये मतलब हो जाकर के, मतलब बाहर आपको जो दिख रहा है वो साउथ पोल है और अंदर जा रहा है वो नॉर्थ पोल है। तो हमने कहा था अभी जैसे आप तीर से रिप्रेजेंट करते हैं तो जो तीर आप देखेंगे तो तीर का ये टिप होता है और ये इसका पीछे का पार्ट ऐसे होता है, अगर ऐसे देखो तो ये क्रॉस जो तीर का होता है ना, ये दिखाई पड़ रहा है आपको, ठीक है।
अब इसमें कोई भी charge particle एंट्री करता है इस प्रकार से वी वेलोसिटी से, perpendicular है कि नहीं है, तो इस पर एक फोर्स एक्ट करेगा और फोर्स की डायरेक्शन हमने क्या बताई, वी और बी के perpendicular. और जब किसी भी बॉडी पे, किसी भी बॉडी पे फोर्स हमेशा उसके चलने के perpendicular लगता है तो बॉडी किस पाथ में मूव करती है, सर्कुलर पाथ में मूव करती है। प्रैक्टिकली समझिएगा, ये है सन और इसके चारों ओर घूम रही है अर्थ। तो हमने पढ़ रखा है कि जो सन है, जो अर्थ है वो इलिप्टिकल ऑर्बिट में घूमती है, सर्कुलर मान लेते हैं, सर्कुलर ऑर्बिट में घूमती है, ठीक है। तो क्या अर्थ इनर्शिया के रूल को फॉलो नहीं करती? करती है। एक्चुअली अगर यहाँ पर अर्थ है तो अर्थ घूमेगी तो किधर जाएगी, वो सीधा जाएगी ना, लेकिन उस वो सीधा जाए कि उस पर perpendicular फोर्स लगाता है सन, तो नियमता फोर्स से हमेशा उसके चलने के perpendicular ही लगेगा। तो जैसे फोर्स लगेगा वो अपनी डायरेक्शन को चेंज कर देगी, फिर ये फोर्स लगेगा फिर चेंज कर देगी, फिर ये फोर्स लगेगा फिर ये चेंज कर देगी। तो इस परपेट मतलब ये हमेशा कारण यह है, अगर हम अर्थ को यहाँ मान लें तो क्या आप ये perpendicular है, ये नहीं है। तो फोर्स हमेशा उस अर्थ के चलने के perpendicular लगे और 90 डिग्री थीटा मेंटेन रहे, तो उसके लिए उसको किस पाथ में मूव करना पड़ेगा, सर्कुलर पाथ में मूव करना पड़ेगा। तो ये charge particle जब से एंट्री करता है तो charge particle पर जो फोर्स लगता है वो क्या होगा, force acting on charge particle, force acting on Q, on Q. ये थोड़ी लैंग्वेज लिख लिख दोगे, ठीक है। तो एफ इज इक्वल टू क्या होगा, क्यू वी बी साइन 90, यानी फोर्स क्यू बी लगेगा। और इसकी डायरेक्शन से कोई दिक्कत हो रही क्या, ठीक है, दिक्कत हो नहीं रही तो दिक्कत क्रिएट भी मत किया करिए। तो ड्यू टू दिस फोर्स ये किस पाथ में मूव करेगा, ये क्या सर्कुलर पाथ, सर्कुलर पाथ में मटक मटक के चल रहा है क्या ये? चलो जरा इसको सर्कुलर पाथ में मूव करा देते हैं। ये सर्कुलर पाथ में मूव कर रहा है, तो ये magnetic field है। अब कभी-कभी पाथ जानने में दिक्कत होती है, ठीक है, पाथ जानने में दिक्कत होगी कि मैं इस पाथ को बनाऊं कैसे, क्लॉकवाइज बनाऊं या एंटी क्लॉकवाइज बनाऊं, ठीक है। तो उससे बढ़िया बुक में देख लूं मैं, अगर बुक में क्लॉकवाइज बना है तो क्लॉकवाइज बना करके समझा देता हूं, इसलिए क्लॉकवाइज है, या याद कर लो, ठीक है। एक दूसरा तरीका, मैं सस्ता वाला तरीका आपको बता देता हूं जरा। देखिए, अगर हम ये बताना चाहें कि आखिर ये जो charge particle इसके अंदर एंट्री कर रहा है, इसकी डायरेक्शन क्या होगी, इसके मोशन, इस पर जो फोर्स लगेगा वो किस दिशा में लगेगा, इसका पथ कैसा होगा, तो उसके लिए सबसे बढ़िया सा जो रूल है वो लेफ्ट हैंड रूल है। लेफ्ट हैंड रूल में क्या होता है, देखो ध्यान से, वैसे तो आगे भी आप पढ़ेंगे रूल। इसमें क्या करेंगे कि जो आपकी ये होती है थंब, होती नहीं होता है, होता है। ये होता है थंब, ये होता है फोर फिंगर, ये होता है मिडिल फिंगर। अपने फोर फिंगर को magnetic field की डायरेक्शन में करिए। ये magnetic field अंदर की तरफ है ना, तो हमने अपने फोर फिंगर को magnetic field डायरेक्शन कर दिया, ठीक है। और इस उंगली को उस डायरेक्शन में करिए जिधर charge particle एंट्री कर रहा है। ये charge particle एंट्री कर रहा है तो आपने मिडिल फिंगर को इस डायरेक्शन में कर दिया, ठीक है। तो जिधर अंगूठा है वो फोर्स की डायरेक्शन को बताएगा। अब देखो ये है आपकी direction of motion, charge particle के मोशन की डायरेक्शन है ना, और इसके perpendicular फोर्स लग रहा है, यानी कि इस charge particle के चलने के perpendicular हमेशा फोर्स लगता है। और हमने पढ़ा है किसी भी पार्टिकल के चलने के अगर perpendicular फोर्स हमेशा लगेगा, वैसे जैसे मान लिया ये पार्टिकल चल रहा है, ठीक है, और यहाँ perpendicular फोर्स लग रहा है, तो सिंपल सी बात है, अगर हम इसको ऐसे ही चला देंगे तो अगर इस पॉइंट की तरफ फोर्स लगाओगे तो एंगल चेंज हो जाएगा। तो अगर हमेशा perpendicular फोर्स रहेगा तो बॉडी किस पाथ पे मूव करेगी, सर्कुलर पाथ में मूव करेगी। तो ये ऐसे charge particle गया और फोर्स ऊपर लग रहा है तो ये ऐसे सर्कुलर पाथ में मूव करना शुरू कर देता है, ठीक है। तो इस मेथड से आप डायरेक्शन निकालो तो ऐसे मालूम हो जाएगा कि क्या डायरेक्शन होगी। समझ में आई बात? तो ऐसे ये पार्टिकल ऐसे चल रहा है, इधर की ओर फोर्स लग रहा है, ऐसे चल रहा है, इधर की ओर फोर्स लग रहा है, ऐसे चल रहा है, नीचे की ओर फोर्स लग रहा है, ऐसे चल रहा है, इधर की ओर फोर्स लग रहा है। ये फोर्स की डायरेक्शन है। देख लो चाहे, देखो यहाँ पे आओ, ये अंग, जो उंगली है magnetic field में अंदर की तरफ, पार्टिकल ऊपर जा रहा है तो हमने उंगली को ऐसे रखे हुए ये अपना हाथ मोड़ दिया, ठीक है। तो ये उंगली किधर हो गई, जिधर पार्टिकल चल रहा है, जिधर charge particle चल रहा है, तो फोर्स किधर लग रहा है, अंदर की तरफ, ठीक। ऊपर जाइए, ये, ये magnetic field, अब उंगली बहुत ज़्यादा मोड़नी पड़ती है, ये magnetic field और ये charge particle चलने की डायरेक्शन, ये उंगली देखिए, और अंगूठा किधर है, नीचे की तरफ। तो इस प्रकार से फोर्स की डायरेक्शन आप निकाल सकते हैं, ठीक है। ये ज़्यादा बेहतर रहेगा, ठीक है। अब ज़रा समझने की कोशिश करो, ये किधर जा रहा है, वी वेलोसिटी से, तो इस पर हमेशा फोर्स किधर काम कर रहा है, सेंटर की तरफ हमेशा काम करेगा। अगर पार्टिकल यहाँ आ जाएगा तो जा रहा है टेंजेंशियल डायरेक्शन में। अगर उससे कहा जाए कि क्या है भाई ये तो आप इनर्शिया का रूल फॉलो नहीं करते, अगर फॉलो तो करते हैं, हम क्या करी, ये बार बार हमको खींच लेते हैं सेंटर तरफ, तो हमको घूमना पड़ता है। तो इस पर फोर्स किधर काम करेगा, सेंटर की तरफ। ऐसे यहाँ पर भी सेंटर तरफ काम करेगा, ये वी वेलोसिटी जा रहा है, यहाँ भी अगर वी वेलोसिटी जा रहा है तो सेंटर तरफ फोर्स काम करेगा, ठीक है। अच्छा, तो इस फोर्स की वैल्यू क्या होगी, F is equal to Q E B. तो अब चूंकि सर्कुलर पाथ है तो पाथ की थोड़ी जानकारी होनी चाहिए कि उस पाथ की रेडियस क्या होगी।
अगर उस पाथ है तो पाथ का टाइम पीरियड कितना होगा, ठीक है। तो अब पहली चीज देखिए, अगर सर्कुलर पाथ में मूव करेगा तो सर्कुलर पाथ में मूव करने के लिए हमने फिलहाल इसकी रेडियस क्या मान ली है, आर। सर्कुलर पाथ में मूव करने के लिए उसको क्या चाहिए, सेंट्रीपिटल फोर्स चाहिए। वो, वो सेंट्रीपिटल फोर्स को कहाँ से काम कर मिल रहा है, Lorentz Force से, ठीक है। जो उसको अभिकेंद्र बल काम करे कहाँ से मिलेगा, Lorentz Force से। तो लिखेंगे the required centripetal force, the required centripetal force, petal force is क्या लिखेंगे, गिवन बाई, गिवन बाई, यहाँ ओमेगा कहीं हम की हम बात की हमने, तो ओमेगा कहाँ घुस कर दियो, हमने ओमेगा की बात की यहाँ पर, तो ओमेगा कहाँ से घुस गया आकर के, हमने ओमेगा की बात की यहाँ, यहाँ क्या बात हो रही है भाई, जो यहाँ बात होगी उसके टर्म में आप बात करेंगे ना, आपको वी की बात की गई है तो वी के टर्म में वैल्यू होती नहीं होती है, नहीं। ये रिक्वायर्ड सेंट्रीपिटल फोर्स कौन प्रोवाइड कर रहा है, is provided by Lorentz force. ये Lorentz Force प्रोवाइड कर रहा है ना, इसका मतलब जो फोर्स है जो कि हमको चाहिए क्या, M V square upon R, वो कौन प्रोवाइड करेगा, वो प्रोवाइड करेगा Lorentz Force, ठीक है। तो अगर मैं इसको कैलकुलेट कर दूं तो यहां से वी और वी कैंसिल हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा R Q B is equal to M, तो आर इज इक्वल टू क्या होगा, ये क्या मैं लिख रहा हूं भैया, M V square upon R होता है, वही तो मतलब का देख ही नहीं रहे हो, तो एम वी हो जाएगा, तो M V upon Q B. तो ये रेडियस ऑफ द पाथ है। अगर एम मास है, एम मास है उसका charge particle का, v is the velocity of charge particle, q is the charge and B is the magnetic field, then this will be the radius of the path. वो इस पाथ की रेडियस ये होगी, ठीक है, नोट करिए इसको। अब देखिए ये जो रेडियस आई किस किस बात पर डिपेंड कर रही है, तो पहली बात तो r is proportionate v, यानी जितनी ज़्यादा वेलोसिटी से इस charge particle को एंट्री करोगे, करोगे उतनी ही ज़्यादा रेडियस के पाथ में उसको घूमना पड़ेगा। भाई मान लिया आप बहुत तेज़ी से साइकिल चला रहे हो, ठीक है, एकदम से कोई मिल गया, अरे हेलो, और घूम गए आप, क्या होगा, <laughs> खबड़ा गिर जाओगे तुम, हैं। अरे हेलो, ये तो सोचो कि आर प्रोपोर्शनेट we, हमारी वेलोसिटी ज़्यादा है तो रेडियस कैसी होनी चाहिए, बड़ी होनी चाहिए, कम होनी चाहिए। प्रोपोर्शनेट का मतलब, मतलब हम कम हो जाएंगे, हैं, पैर कम हो गया, आधा टूट गया, ठीक है। तो नहीं, अगर ज़्यादा वेलोसिटी से एंट्री कराओगे तो उसकी रेडियस बड़ी होगी। दूसरी बात, आर प्रोपोर्शनेट वन अपान बी, अगर हम देखना भी चाहें कि magnetic field पे कैसे डिपेंड करता है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। अगर जितना स्ट्रांग magnetic field होगा उतना ही कम रेडियस के फोर्स से ही आप लगाएंगे, उससे मतलब नहीं फिलहाल। इससे इसलिए मतलब नहीं है कि चार्ज का गुण नहीं है ये, हमें चार्ज के मोशन के बारे में बात करनी है ना, तो चार्ज का गुण हम देखेंगे, हम इसको फिलहाल नहीं देख रहे हैं। अच्छा जरा एम और क्यू को देखो, इसको एक साथ हम क्या कहते हैं? डेंसिटी कहते हैं, चार्ज डेंसिटी ऐसा ही कुछ कहते हैं, कुछ तो भी है, हमने बताया है, अगर आपको ध्यान हो तो इसका नाम हमने कुछ बताया है। एक मिनट, कुछ ज़्यादा उतना बोला करो जितना बोलना चाहिए, ठीक है। उसमें कोई दिक्कत और कुछ नहीं होती, एक समय आता है फिर टीचर सामने वाले को इग्नोर कर देता है, और अगर जिस दिन स्टूडेंट इग्नोर हो गया तो वो भी बात आप बैठे रहिए, आप बैठे ही रहिए केवल, ना आप पे कोई उसका ध्यान जाता है ना आपका उससे मतलब रहता है। मतलब ये रहता है बस आए हो तो आए हो, ठीक है, आओ और जाओ, क्योंकि भाई आप ज़्यादा स्मार्ट बन जाते हैं ना। आपको याद होगा एक न्यूमेरिकल डिस्कस किया गया था एनसीईआरटी का, उसमें हमने एक तीन चार्जेस को एंट्री कराया था, एक चार्ज ज़्यादा एंट्री घूम गया था, और तीनों चार्जेस का नेचर पूछा गया था आपसे कि तीनों चार्जेस का नेचर कैसा होगा, ठीक है। ये प्रूफ एक एक आर्टिकल कराया गया था, और उसमें ये था कि इसकी रेडियस ज़्यादा होगी, ज़्यादा रेडियस में घूमेगा, तो उसमें एक, एक वर्ड यूज किया गया था क्यू अपान एम, इसको स्पेसिफिक चार्ज कहा जाता है, इसको हम नाम देते हैं स्पेसिफिक चार्ज, विशिष्ट आवेश, ठीक है। तो इसमें क्यू अपान एम जो होता है वो स्पेसिफिक चार्ज कहलाता है, इसको एक साथ लिखते हैं हम। अब क्यू अपान एम उल्टा लिखा है ना, यानी R is inversely proportional, inversely proportional to specific charge, specific charge, विशिष्ट आवेश कहते हैं इसको, विशिष्ट आवेश, विशिष्ट आवेश, ठीक है। यानी कि Q अपान M जितना ज्यादा होगा चार्ज और मास का रेशियो, भाई अगर आप कि कोई charge particle आपने लिया उसका Q ज्यादा है तो M भी तो देखोगे ना उसका क्या है, तो Q और M को अलग अलग हम कंसीडर नहीं करेंगे, Q अपान M का रेशियो को हम विशिष्ट आवेश कहते हैं, स्पेसिफिक चार्ज कहते हैं। तो यानी जिसका स्पेसिफिक चार्ज जितना ज़्यादा उसकी रेडियस उतनी ही कम, यूनिवर्सिटी है ना, ये बहुत ध्यान रखिएगा। यही, यही कंसेप्ट आपके उस फोर्टीन्थ न्यूमेरिकल शायद था एनसीईआरटी का पहले चैप्टर का, उसमें डिस्कस किया गया था, नोट करिए इसको। अब charge particle की वेलोसिटी है नहीं, उसके बाद काइनेटिक एनर्जी है, तो अगर हम एक और फार्मूला बनाना चाहें, if K is the, if K is kinetic energy of charge particle, of charge particle, तो के इज इक्वल टू क्या होगा, हाफ एम वी स्क्वायर। तो वी की वैल्यू क्या आएगी, two K upon M under root. तो एक और फॉर्मूला बन गया, इस वी की वैल्यू उठा करके क्वेश्चन नंबर वन में रख दो, तो by equation one R is equal to क्या होगा, M upon Q B under root two K upon M. अब इस एम ने इस एम को देखा, एक दूसरे की सहेली हैं, तो या तो ये एम बाहर निकल के आवे, बाहर निकल नहीं सकता, या ये अंदर चला जाए, ये अंदर जा सकता है, स्क्वायर बन के जाएगा ना। तो फॉर्मूला क्या बन गया, वन अपान क्यू बी बाहर कर दोगे अंडर रूट टू के एम। तो ये रेडियस का फॉर्मूला हो गया। देखिए अगर फार्मूला आपको प्रूफ करने को देते हैं तब तो आपको प्रूफ यही करना पड़ेगा, लेकिन अगर आपको न्यूमेरिकल देते हैं और आपको फार्मूला ये याद नहीं है, को-, कोई ज़रूरत नहीं है। वी निकालने के लिए हम काइनेटिक एनर्जी का फार्मूला रख देंगे तो अपने आप वी की वैल्यू निकल आएगी, ठीक है। अब हमने कहा भाई के काइनेटिक एनर्जी है, तो इलेक्ट्रॉन या charge particle को काइनेटिक एनर्जी देने का तरीका क्या होता है, जूता लेके दौड़ा लोगे उसको, भाग साले लेकर दौड़े, ऐसे वो दौड़ाओगे, कैसे उसको एनर्जी दोगे, क्या तरीका उसका होता, फेंक दोगे उसको, धक्का ही से मारो, डंडे से धक्का मार दोगे, उसे कैसे एक्सेलरेट किया जाए, कैसे उसको एनर्जी दी जाए। तो इलेक्ट्रॉन या पॉजिटिव चार्ज को इलेक्ट्रॉ-, एनर्जी देने का तरीका हमारे पास क्या है भाई, हर चीज़ का तरीका होता है ना, ठीक है, नहीं मालूम।
पॉजिटिव चार्ज को देने के लिए कोई पॉजिटिव चार्ज के पास ले आएंगे, वो भाग जाएगा।
अच्छा, हम एक पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करेंगे, निगेटिव को नहीं होता है, हम एक पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करेंगे, मतलब यहाँ से एक पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई किया और कोई भी charge particle मूव कराओगे तो भागेगा पोटेंशियल डिफरेंस की वजह से। आप जानते हैं पोटेंशियल का फॉर्मूला क्या होता है, डब्ल्यू अपान क्यू, तो डब्ल्यू इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, क्यू इंटू वी। तो अगर charge particle क्यू है और उसको एक्सेलरेट कराना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, एक पोटेंशियल डिफरेंस अप्लाई करना पड़ेगा। जितना हाई पोटेंशियल डिफरेंस होगा उतनी ज़्यादा तेज़ी से वो मूव करेगा। भाई जैसे आप जानते हैं एक्सरे होता है, तो अभी तुम्हारा हुआ होगा इसलिए मैंने एक्सरे का एग्जाम्पल लिया। एक्सरे में क्या होता है कि भाई एक्सरे को हम बॉडी पे डालते हैं, ठीक है, तो एक्सरे जो होती है वो बोन्स को क्रॉस नहीं कर पाती है, जहाँ पे बोन नहीं होगी वहाँ से क्रॉस कर जाएगी। तो डॉक्टर समझ जाता है कि इस पार्ट में बोन होनी चाहिए और ये जहाँ वहाँ से गुजर गई, यानी वहाँ पर कुछ गड़बड़ है, वहाँ टूटी हुई हड्डी है। अब हम लोगों को अगर वही दिखा दो तो हमको तो हर जगह टूटी नजर आती है। अच्छा, अगर दिखाने वाला बता दे कहाँ चोट है, हाँ यहाँ तो देखो लग रहा है, ये देखो नहीं स्पॉट बना हुआ है, खुद नहीं समझ में आ रहा है, लेकिन हम पढ़े लिखे हैं तो हमको समझ सब कुछ आता है ना, तो हम बता देते हैं देखो यहाँ टूटा, टूटा हुआ है। तो करीब साठ लाख, साठ हजार, साठ हजार, साठ हजार वोल्ट का पोटेंशियल होता है जो ह्यूमन बॉडी का एक्सरे होता है।
और अगर हमको और हाई वोल्टेज कर देंगे तो आप हड्डी वड्डी सब पार कर जाएगी वो। तो जो आपके बड़े बड़े डैम होते हैं ना, जैसे भाखड़ा नंगल डैम है, तो इन डैम में क्या होता है, अक्सर इनका एक्सरे हुआ करता है। इसमें क्या करते हैं, डैम के अंदर की जो दीवार है उसमें एक्सरे प्लेट लगा देते हैं और बाहर से बहुत हाई वोल्टेज दस दस लाख बीस बीस लाख वोल्टेज का वो अप्लाई करते हैं। अगर हल्का कहीं जर्क होगा तो वहाँ से एक्सरे गुजर जाएगी, तो हमको मालूम हो जाएगा यहाँ कहीं क्रैक हो रहा है। क्योंकि अगर हल्का सा क्रैक है अब नहीं आप देख पाए उसका, यानी उस डैम के लिगामेंट्स डिस्टर्ब हो गए हैं वो आप नहीं समझ पाए, तो वो लिगामेंट्स डिस्टर्ब होते होते लिगामेंट दूर हो जाएंगे, और अगर डैम फट गया तो स्थिति क्या होगी ये कुल समझा जा सकता है कि उस आसपास के गांव के लोगों को संभलने का मौका तो छोड़ ही दीजिए, नहीं मिलेगा। ठीक है, तो अगर मान लेंगे कि if charge is accelerated, if charge is accelerated in potential difference V, इसमें एक्सेलरेट किया जा रहा है कैपिटल वी, तो, तो एक्चुअली में उसका वर्क कितना करना पड़ेगा, ईवी होगा ना, और यही वर्क उसकी क्या है, काइनेटिक एनर्जी है। अच्छा हाँ, मैं इलेक्ट्रिक मैं चार्ज की बात कर रहा हूँ, तो क्यों लिख दो, क्या, क्या दिक्कत है। तो अगर इक्वेशन टू कर दें तो बाई इक्वेशन टू, तो आर इज इक्वल टू क्या होगा, one upon Q B under root two Q V M. तो ये फॉर्मूला हो गया। अब ये क्यू जो है ना, ये क्यू इसका इसकी शैली है, ये क्यू अंदर जाएगा तो ये क्या बन जाएगा, under root two V upon M, क्या कर रहा हूँ, क्यू, ये क्या हो रहा भाई, एम तो ऊपर ही रहेगा और ये वन अपान बी बाहर हो जाएगा, इसकी कोई शैली नहीं है, ये बाहर बैठे हैं, ये फॉर्मूला आपका बन जाएगा। ठीक है, तो ये charge particle का वेलोसिटी का फार्मूला है, रेडियस का फार्मूला है। अब ये charge particle circular path में मूव कर रहा है तो उसका कुछ टाइम पीरियड भी होता होगा। तो टाइम पीरियड अगर हम निकालना चाहें, time period of charge particle, time period इसका निकालें। टाइम का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन वेलोसिटी। तो डिस्टेंस तो आपकी हो गई एक पूरा पाथ कंप्लीट करने में चली गई दूरी क्या होगी, सरकमफ्रेंस टू पाई आर, और वेलोसिटी क्या हो गई, वी। तो टू पाई अपान वी अलग कर दें और आर की वैल्यू क्या है, M V upon Q B. V और we cancel हो गया, तो टाइम पीरियड का फॉर्मूला क्या है, two pi M upon Q B. तो ये टाइम पीरियड <clears throat> का फॉर्मूला है। इसमें साफ साफ दिख रहा है कि टाइम पीरियड वेलोसिटी पे डिपेंड नहीं कर रहा है। तो आपके यहाँ अजीब, ये कैसे हो सकता है, हो सकता है। अब आप कहेंगे तो आप तो बता रहे थे कि भाई आर पे तो डिपेंड नहीं कर रहा है, आप कह रहे थे ज़्यादा वेलोसिटी से चलेगा तो ज़्यादा बड़ी रेडियस में जाना पड़ेगा उसको, तो ज़्यादा टाइम लगेगा। अरे भाई रेडियस बड़ी हो गई है तो वेलोसिटी भी तो बड़ी हो गई है, ठीक है भाई। मान लिया आप साइकिल से चल रहे हैं और आपको 10 किलोमीटर का टारगेट हमने दिया, 10 घंटे में पहुंचो, ठीक है, तो आपकी वेलोसिटी कम है तो, और जिसकी वेलोसिटी ज़्यादा है उसका टारगेट कम, कम दिया हमने, आप एक सेकंड पहुंचो। तो चूंकि रेडियस बड़ी हो जाएगी तो वेलोसिटी बहुत ज़्यादा हो गई है, तो ऑलरे-, ऑलरेडी उसकी वेलोसिटी ज़्यादा है तो उसको टाइम कम लगेगा। और वैसे भी यहाँ वेलोसिटी है नहीं, रेडियस है नहीं, तो ज़्यादा हो चाहे बड़ी हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हाँ, क्यू अपान एम पे डिपेंड करता है कि जो charge particle मूव कर रहा है वो कितना मोटा ताज़ा है, चल ही नहीं पा रहा है, ठुमुर ठुमुर चल रहा है, तो उसका स्पेसिफिक चार्ज देखना पड़ेगा, ठीक है। तो ये आपका कंसेप्ट है, पढ़ लीजिएगा, थोड़ा टेक्निकल है। मेन फार्मूला एक याद करिएगा, centripetal force provided by Q V B, बस यहीं से सब कुछ निकल आएगा पूरा। <clears throat> ये याद होना चाहिए। बोले ये भी ना याद हो तो, तो बगल वाले को याद होना चाहिए, बगल वाले को ना याद हो तो डांटो, पढ़ के क्यों नहीं आए, मालूम नहीं था एग्जाम है आज, <laughs> तो अपने आप याद करके आएगा अगले दिन से।